हमने इतने पास से कभी देखा नहीं है, इसीलिए हम ऐसे भागा दौड़ी कर रहे हैं। धमाके यहाँ पर चालू है, मतलब जो बाजू में जो एरिया है वहाँ पे धमाके मतलब रोज़ होते रहते हैं। तो ये जगह ऐसी जगह थी कि यहाँ पर नॉर्मल लोग तो छोड़िए, पुलिस भी इस जगह पर नहीं आते थे क्यों। और दोस्तों अभी हम आए हैं मितावली और अभी हम जा रहे हैं शिव मंदिरों का समूह देखने के लिए। बहुत बड़ा मंदिरों का समूह है ये।
बम से ब्लास्ट होता है यहाँ पे पहले।
अच्छा, मतलब अभी चलता है वो ब्लास्टिंग वगैरह सब?
ब्लास्टिंग चलता है ना, बगैर ब्लास्टिंग के पत्थर निकलेगा ही नहीं।
नहीं, पहले सरकार ने बंदी लाई थी लेकिन अब फिर से अभी चालू कर दिया इन्होंने।
चालू है, ब्लास्टिंग चालू है।
ये देखिए आप, जोर शोर से पूरा मतलब पत्थरों को निकालने का काम चालू है ब्लास्ट कर करके। और इन खदानों का जो मंदिर अभी हम देखने जा रहे हैं उन मंदिरों के साथ में भी एक स्टोरी है यहाँ के माइनिंग माफिया से जुड़ी, तो वो भी मैं आपको थोड़ी देर के बाद बताऊंगा। और ये हम पहुंच गए हैं बटेश्वर ग्रुप ऑफ temples.
ये बटेश्वर मंदिर का गेट, मंदिर का गेट
मंदिर बटेश्वर, बटेश्वर जी अंदर अंदर
बटेश्वर, हम्म।
अंदर कितना अंदर होगा?
एक किलोमीटर ना ने।
और इस तरह से अभी हम पहुंच गए हैं बटेश्वर ग्रुप ऑफ टेम्पल। तो दोस्तों अभी हम पहुंच गए हैं भारत के एक ऐसे मंदिर में जो मंदिर आपने शायद ही इसके पहले कभी देखा होगा। यार एक्चुअली ये मंदिर नहीं है, मंदिरों का समूह है। भारत में तो मतलब बहुत सारे मंदिर है, सारे मंदिर अपने आप में खास है, लेकिन आज हम ऐसे मंदिर में आए हैं जहाँ पर सौ मंदिर एक साथ है। इसमें से कुछ भगवान शिव के हैं, कुछ भगवान विष्णु के हैं। और आपने भी ऐसी जगह शायद कभी नहीं देखी होगी जहाँ इतने सारे मंदिर एक साथ हो। और यहाँ से शुरू हो रहे हैं ये मंदिर, एक से बढ़कर एक बहुत ही खूबसूरत मंदिर। ये जो जगह है ये मितावली के पास है, मध्य प्रदेश के मोरेना से 30 किलोमीटर दूर। और अभी ये सारे मंदिर जिस अच्छी हालत में है, ये पहले ऐसा बिल्कुल नहीं था। पहले यहाँ पर सिर्फ मंदिरों के ऐसे खंडहर बिखरे पड़े थे, लेकिन आज इन्हीं खंडहरों से इतने खूबसूरत मंदिर फिर से बनाए गए हैं। और अभी भी देखिए काम चल रहा है। और पहले ये जगह मतलब जब ये सारे मंदिर खंडहर बन चुके थे तो ये जगह ऐसी जगह थी कि यहाँ पर नॉर्मल लोग तो छोड़िए, आप पुलिस भी इस जगह पर नहीं आते थे, क्योंकि यहाँ सब डाकुओं का राज था। क्योंकि ये मंदिर चंबल की घाटियों के पास बसा है। तो यहाँ पर पहले निर्भय सिंह गुज्जर ऐसा एक डाकू था, उसकी पूरी टोली यहाँ पर रहा करती थी। इन्हीं मंदिरों को उसने अपना घर बना लिया था। तो यहाँ पर पुलिस, सरकार सब लोग उनसे डरते थे।
और ऐसे में एक आदमी था जिनका नाम मतलब आज हज़ार बार भी लिया जाए इस वीडियो में तो भी कम होगा, वो थे K K Mohammad sir, the great archaeologist. उनकी वजह से आज ये सब मंदिर खड़े हैं यहाँ पर। ये देखिए शिवलिंग, नंदी की मूर्ति। और ये जो देख रहे हो ना आप, ये सारे टुकड़े अलग-अलग बिखरे पड़े थे और इन सारे छोटे-छोटे टुकड़ों को कई सालों की मेहनत से फिर से जोड़कर ये मंदिर खड़े किए गए हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का इसमें बहुत, मतलब बहुत ही नहीं, सिर्फ उनकी वजह से ये हो पाया है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और मुख्य रूप से के के मोहम्मद सर। राजस्थान और मध्य प्रदेश की जो सीमा है वहाँ पर चंबल घाटी है बहुत बड़ी, तो उन्हीं घाटियों में डाकुओं का राज था और उन्हीं घाटियों में मंदिर समूह बसा है। यहाँ पर पहले चंबल नदी बहा करती थी, इसलिए उस घाटी को चंबल घाटी ऐसा नाम दिया गया। और ये देखिए दोस्तों मोर, जिसकी मैं बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। वाह, आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि ये मंदिर जो है किस जगह पर बसे हैं। कहाँ गए? हमने इतने पास से कभी देखा नहीं है, इसीलिए हम ऐसे भागा दौड़ी कर रहे हैं। ओ शिट शिट शिट, हमें हमें देख देख कर दौड़ गया बेचारा। इन मंदिरों का निर्माण जो है 8 से 10वीं शताब्दी में Gurjara-Pratihara वंश के जो राजा थे उन्होंने किया था। और यहाँ पर ये जो मंदिर है, हर एक मंदिर में एक शिवलिंग है। ये देखिए आप, हर एक मंदिर में आपको एक शिवलिंग दिखाई देगा। और भारत में शायद ही कोई ऐसी जगह होगी जहाँ एक साथ इतने सारे शिवलिंग मौजूद है। ये देखिए हर एक एक पत्थर यहाँ पर एक टुकड़ा बनकर रह गया था, जिसे के के मोहम्मद सर ने और ए एस I ने मिलकर रात दिन एक करके इन मंदिरों का रूप दिया। जब के के मोहम्मद जी को इन मंदिरों के बारे में पता चला, मतलब मंदिर तो यहाँ पर थे ही नहीं, पूरा खंडहर बन चुका था, तो जब उनको इस जगह के बारे में पता चला तो उन्होंने आ, सरकार के सामने प्रस्ताव रखा कि जो मंदिर है इन सारे मंदिरों को पुनर्जीवित करना है, इनको फिर से खड़ा करना है। लेकिन इस जगह पर सरकारी आदमी या फिर पुलिस कोई भी आने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि ये पूरा इलाका जो है डकैतों के हाथ में था, जैसा मैंने पहले आपको बताया। लेकिन ऐसे कारीगरी को देखकर, ऐसे पत्थरों को देखकर, इतने सारे मंदिरों के अवशेषों को देखकर उनसे रहा नहीं गया और उन्होंने अपने प्रयास जारी रखे। और फिर सरकार की तरफ से डाकू से कुछ लोग मिले, उनके साथ बातचीत की, समझौता किया और फिर उनके साथ एक ऐसी डील बनाई गई कि हम आपके लोगों के साथ कुछ गलत बर्ताव नहीं करेंगे, उन्हें मारेंगे नहीं या फिर उनको कुछ नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, और बदले में वो इन मंदिरों को पुनर्जीवित करने के लिए सरकार की मदद करेंगे। फिर ऐसी एक डील हुई और उस डील के तहत इन मंदिरों का पुनर्निर्माण का काम शुरू हुआ। कुछ मंदिर के ऐसे खाली भी है जिसके शिवलिंग शायद ही ज़मीन में दबे होंगे या फिर मतलब वो पूरे, पूरी तरह से डिस्ट्रॉय भी हो चुके होंगे। तो इसलिए कुछ मंदिर तो मतलब खाली है जिसमें शिवलिंग नहीं है और मूर्तियाँ भी नहीं हैं। और ये देखिए कुछ जो टुकड़े हैं आज भी यहाँ पर पड़े हैं जिनका काम अभी बाकी है। और जब के के मोहम्मद सर यहाँ पर आए थे ना पहली बार, तो तब की एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो उन्होंने बताई थी, वहाँ वो मैं आपसे शेयर करता हूँ कि जब वो यहाँ के डाकू से नहीं मिले थे लेकिन यहाँ पर काम चालू हो चुका था, तो जब वो पहली बार आए थे यहाँ पर तो उनको एक आदमी दिखा जो यहाँ पर बीड़ी पी रहा था। तो वो उस आदमी पर चिल्लाने लगे कि तुम्हें शर्म नहीं आती क्या, ऐसी पवित्र जगह पर तुम बीड़ी पी रहे हो। और वो जो सामने वाला जो आदमी था जिसके ऊपर वो चिल्ला रहे थे, वो कोई और नहीं बल्कि वो था निर्भय सिंह गुर्जर, जो उन डाकुओं का मुखिया था। तो उसे भी गुस्सा आया। पोपट, अक्षय ने मुझे बताया कि यहाँ पर बहुत सारे पैरेट्स है, पैरेट्स, पोपट। मानना पड़ेगा इस जगह पे मोर दिखा हमें, बहुत सारे पोपट दिख रहे हैं। चलो मैं चुपके से जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। मतलब ये पूरे मंदिर ऐसी जगह पर है चारों तरफ देखिए आप पहाड़ दिख रहे हैं, चारों तरफ जंगल है, पहाड़ है और उसके बीचों बीच ये सारे मंदिर। तो मतलब बनाने वालों ने इस मंदिरों की जो जगह थी ना वो बहुत ही मतलब सोच समझ कर चुनी है। हाँ, तो मैं आपको बोल रहा था कि जब के के मोहम्मद जी का सामना उस डाकू से हुआ तो पहली उनकी जो मीटिंग थी वो मतलब बहुत गर्म थी। तो दोनों का बस झगड़ा चालू ही होने वाला था, तो के के मोहम्मद जी को किसी ने बताया कि ये वही डाकू है, तो उन्होंने जैसे कैसे बात को संभाल लिया और उसके गुस्से पर काबू पा लिया और उन्होंने उस डाकू को समझाते हुए ऐसा कहा कि ये जो मंदिर है ये तुम्हारे ही पूर्वजों ने बनाया है। और ये बात सच भी थी, क्योंकि वो जो डाकू था निर्भय सिंह गुर्जर, तो उसके ही जो पूर्वज थे Gurjara-Pratihara वंश के राजाओं ने ये मंदिर बनवाए थे। तो जैसे ही उस डाकू को ये बात पता चली वो भी थोड़ा सा मतलब, आ, नरम दिल से बात करने लगा के के मोहम्मद जी से, और उसने भी हामी भरी कि वो भी इस, इस मंदिरों के मतलब पुनर्रचना में, जीर्णोद्धार में ऐसा कि मदद करेगा। और जहाँ तक मैंने पढ़ा था इन सारे मंदिरों को एएसआई ने और के के मोहम्मद जी ने खड़ा कर दिया था, लेकिन क्या बात है कि यहाँ पर जैसे आसपास की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर लोकल माफिया जो है ना, माइनिंग माफिया, वो बहुत सक्रिय है। और वो क्या करते हैं कि माइनिंग करने के लिए बम फोड़ते हैं। तो जो लोकल माफिया है, जो माइनिंग माफिया है, तो वो जो धमाके करते हैं पत्थरों को निकालने के लिए, तो उन्हीं धमाकों की वजह से ये सारे मंदिर मतलब फिर से गिरने चालू हुए हैं। और यहाँ पर शायद पूजा अर्चना भी होती है, हार देख सकते हैं आप, दिया देख सकते हैं। ठंडक बहुत महसूस हो रही है क्योंकि बाहर बहुत धूप है, आप यकीन नहीं कर पाओगे, बहुत धूप है बाहर। और जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, मैंने आपको वो सारे कोल माइंस दिखाए थे, पत्थरों का जहाँ पे निकालने का काम शुरू रहता है वो दिखाया था। तो उसी माइनिंग की वजह से इन मंदिरों का बहुत नुकसान हुआ है। के के मोहम्मद सर भी उन माइनिंग माफिया से बहुत लड़े थे, तो के के मोहम्मद जी को उन माफियाओं की तरफ से बहुत धमकियाँ मिल रही थी, लेकिन फिर भी वो घबराए नहीं, उन्होंने अपना काम जारी रखा और इन मंदिरों का काम उन्होंने पूरा किया आखिर तक। और ये आज जो आप हालत देख रहे हैं ये टुकड़ों की, ये उन्हीं माफियाओं की वजह से है, क्योंकि माइनिंग का काम अभी तक नहीं रुका है। धमाके यहाँ पर चालू है, मतलब जो बाजू में जो एरिया है जहाँ से पत्थर को निकालने का काम वो करते हैं माफिया, वहाँ पे धमाके मतलब रोज़ होते रहते हैं। इन मंदिरों के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, क्योंकि अभी जैसा कि हमारे साथ बहुत बार होता है, इस वक्त इस जगह पर हम सिर्फ दोनों ही हैं, अक्षय और मैं।
और बाकी एएसआई के कर्मचारी जो अपना काम कर रहे हैं। तो आप इस वीडियो को जितना हो सके लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि इन खूबसूरत मंदिरों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पता चले, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस मंदिरों को देखने आए, जिससे होगा क्या कि जितने ज़्यादा लोग यहाँ पर मतलब आने शुरू हो जाएंगे उतना ही सरकार इस जगह की तरफ ध्यान देगी और जो नुकसान यहाँ के माइनिंग माफिया इन मंदिरों को कर रहे हैं वो नुकसान कम हो जाएगा और शायद बंद हो जाए वो नुकसान। और एएसआई ने और के के मोहम्मद जी ने जब इस मंदिर के रेस्टोरेशन का काम शुरू किया था तो उनके लिए पानी यहाँ पर बिल्कुल भी मौजूद नहीं था और जो काम रहता है उसके लिए जो पानी लगता था, पीने के लिए जो पानी लगता था, तो पानी उन्हें पास के गांव से लाना पड़ता था, एक या दो किलोमीटर दूर से। तो जैसे जैसे वो अपने काम में आगे बढ़े, उनको कुंड के अवशेष मिले, तब यहाँ पर बिल्कुल भी पानी नहीं था। तो उन्होंने ये सारे स्ट्रक्चर यहाँ पर बिठाए और फिर चमत्कार कहो या फिर वो जो अच्छा काम कर रहे थे उसकी वजह से कहो, इस कुंड में भी पानी भरना शुरू हुआ धीरे धीरे और बाद में ऐसा पानी इसमें भरा कि आज तक इसके पानी की लेवल कभी कम नहीं हुई। और जब वो आ, मतलब उन्होंने जब प्रस्ताव रखा था डाकुओं के पास, और शायद जब वो डाकुओं को पहली बार मिले थे तो डाकुओं को थोड़ा सा डाउट हुआ था कि एक तो वो मुसलमान और बाद में उनके नाम में मोहम्मद, तो ऐसा कोई बंदा लड़ क्यों रहा है और वो भी मंदिरों को उभारने के लिए। तो पहले उनको डाउट हुआ था थोड़ा सा, लेकिन बाद में के के मोहम्मद जी के समझाने पर डाकू मान गए और फिर पुनर्निर्माण का काम शुरू हुआ था। और दोस्तों इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर करिए ताकि आने वाले जो ट्रैवल वीडियोज़ हैं हमारे, जो अगली आने वाली ट्रैवल सीरीज़ है उसके बारे में अपडेट्स है वो आपको पता चल सके। और हमारा आगे का जो ट्रैवल प्लान है मैं उसके अपडेट्स इंस्टाग्राम पर शेयर करूँगा, तस्वीरें मैं शेयर करता हूँ, शॉर्ट वीडियोज़ जो है वो शेयर करता हूँ, तो वो देखने के लिए आप इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर करिए। और यही गेट था, सबसे पहले के के मोहम्मद जी को इसी गेट के अवशेष दिखे थे और पहले उन्होंने इसी द्वार को बनाया और इसी द्वार के बनने के बाद फिर अगला काम उनका शुरू हुआ था। तो दोस्तों अभी इस तरह से आज का व्लॉग जो है हम ख़त्म करते हैं। तो इन मंदिरों को देखकर जो मतलब भारत में नहीं पूरी दुनिया में जो सौ शिवलिंग एक साथ मौजूद है, ऐसे मंदिर को देखकर आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आपको ये हमारे जो प्रयास है ये अगर पसंद आ रहे हो और आप चाहते हैं कि हम आगे भी ऐसे और घूमें, ऐसी जगहों के बारे में आपको और बताएं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए जो हमारा हौसला बढ़ाएगा और हम ऐसी जगहों को खोजने के लिए फिर से निकल पड़ेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले एपिसोड में। मैं हूं सुमित बाय बाय।
और मैं हूं अक्षय।